हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं डॉक्टर रेड्डीज लैब्स की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ आप देख रहे होगे स्टॉक की फॉर्मेशन सिंपल है, कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है। यहाँ पे कुछ ऊपर रेजिस्टेंस मिल रही थी, नीचे सपोर्ट है, इसी बेसिस पे ये चैनल क्रिएट हुआ। चैनल भी सही चल रहा है जैसा चलना चाहिए। अब फिर से ऊपर जा रहा था, ऐसा कुछ ऐसी दिशा पकड़ रहा था, बट यहाँ पे आज देखेंगे आज एक सडन फॉल आया और यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग के बाद स्टॉक गिरा है। फॉल भी पाँच से छः परसेंट का था। फॉल की वजह देख लेते हैं पहले क्यों स्टॉक गिरा। तो यहाँ आप देख रहे होगे जो फॉल की वजह है, Dr Reddy's laboratories drop 5.5% leading losses in Nifty 50 after US drug regulator issues observations on the drug maker facility at Hyderabad. Just because of this news आप देखेंगे ये स्टॉक काफ़ी गिरा है और ये कल की न्यूज़ थी, ऑलमोस्ट कल आ गई थी ये शाम के। आज भी इसी न्यूज़ का असर दिखा, इसीलिए आप देखेंगे गैप डाउन ओपनिंग हुई थी और स्टॉक कहीं ना कहीं चैनल के बाहर भी गया, बट बायर्स उतने एक्टिव भी दिखे हैं उतनी ही तेज़ी से और चैनल को वापस अंदर लेके आए। क्लोजिंग 5470 पे रही है। अब कुछ लेवल्स बता रहा हूँ, वो ध्यान में रखिएगा कि स्टॉक बाय टुमारो अगर सही चीज़ें चलती हैं, एक सही शुरुआत होती है अगर कल, तो फिर आपको देखेगा कि पहला स्टॉक जो है वो टारगेट वो यहाँ से 5500 को ब्रेक करने की कोशिश करेगा। एक साइकोलॉजिकल लेवल है, ये अगर ब्रेक हो जाता है तो अपना पहला टारगेट यही रहेगा जहाँ से आज फॉल बनाया 5580, और जब ये क्लियर हो जाएगा तब ऊपर की दिशा पकड़ेगा और फिर स्टॉक ये वाला गैप फिल करेगा जो आज गैप हुआ है, तब ऊपर की दिशा पकड़ेगा। नहीं होता है अगर ऐसा तो स्टॉक आप देखेंगे यहाँ से फर्दर अगर फॉल बना रहा है तो स्टॉक पहला सपोर्ट तो यहाँ लेना चाहिए 5433 पे। ये भी नहीं होता है तो फिर जो नेक्स्ट सपोर्ट अपना रहेगा वो यहाँ कहीं रहना चाहिए 5367 के आसपास, ये जो आज लो बनाया स्टॉक ने, ये दो सपोर्ट हो गए। अगर इन पे भी नहीं रुकता है तो फिर आप देखेंगे स्टॉक में वीकनेस देखने को मिलेगी और फिर जो अपना नेक्स्ट सपोर्ट रहेगा वो रहेगा 5250 के आसपास, यहाँ पे इस लेवल पर। यहाँ बेसिकली मेरे हिसाब से सपोर्ट मिलना चाहिए, साइकोलॉजिकल लेवल भी है और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा। तो यहाँ पे अगर स्टॉक फॉर्म होता है आपका, मिलता है कहीं गिरावट के साथ, तो फिर आप समझ लीजिएगा यहाँ से साइडवेज हो जाएगा स्टॉक और फिर कोशिश करेगा चैनल में री एंट्री की, आगे चल के वो तब करेगा तब की तब से देखी जाएगी। ऊपर के टारगेट्स की अगर बात कर लें तो मेन तो ये रहेगा गैप फिलिंग और ये टारगेट है अपना 5580। अगर ये दोनों ही सही चलते हैं तब फिर ऊपर गैप फिलिंग होगी और गैप फिलिंग के बाद फिर ये टारगेट के पास पहुंचेगा, बट उसमें समय लगेगा क्योंकि 5% एकदम से भागने वाला नहीं है स्टॉक में। तो या तो साइडवेज रह सकता है कल का मोमेंटम या फिर ये नीचे कहीं सपोर्ट ले सकता है। ऐसे चलेगा आपका डॉक्टर रेड्डीज। उसी हिसाब से समझदारी के साथ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लीजिए। Nifty is also at all time high के करीब ही है। अनस्टेबिलिटी अगर निफ्टी में आती है तो मेजॉरिटी ऑफ द stocks में आपको अनस्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। Mid cap, small cap, Nifty next 50, Nifty 100, सभी चीज़ें हिल जाती हैं। पैनिक सेलिंग आ सकती है क्योंकि आप देखेंगे निफ्टी हाई पे है, just because of this panic selling का सिनेरियो बन रहा है हर जगह।
तो समझदारी से काम लीजिएगा। और रही बात डॉक्टर रेड्डीज़ की, तो पैनिक सेलिंग कोई मत करिएगा, न्यूज़ ड्रिवन है, एक दो दिन में फिर से सब नॉर्मल हो जाएगा और फिर से आप देखेंगे अगर कहीं ना कहीं स्टॉक सपोर्ट लेगा five two four zero five sorry five two five zero, यहाँ कहीं स्टॉक को रुकना चाहिए अगर नीचे की दिशा पकड़ रहा है। ऊपर की दिशा पकड़ेगा तो ये टारगेट है अपने जो आने वाले दिनों में फाइव एट जीरो जीरो के। तो होपफुली सारी चीज़ें क्लियर होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.